नाइन नाइन पोटल खुल चुका है अब से सब कुछ सही होगा पर मात्मा कहते हैं मेरे प्रिये बच्चे आने वाले 12 घंटों में तुम एक उलेखनी पूरसकार जीतने के कागार पर होंगे और यह सत्य एक चमतकारी घटना है जो तुम्हारे चीवन को हमेशा के लिए बदल देंगी आज का दिन भी बहुत ही ज्यादा शुप है आज तुम्हारी मांगी गई हर एक इच्छा सीधे युनिवर्स के साथ चुर जाएंगी इसलिए आज अपनी इच्छा सोच समझ कर ही ब्रहमांड में प्रकट करे यदि आपको परम्पिता परमेश्वर पर विश्वास है तो शीगर ही इस दिव्य संदेश को लाइक करे मेरे प्रिये यह खुबसूरत आशिरवाद एक खाजाना है जो आने वाले फर्षों में तुम्हारे और तुम्हारे परिवार के लिए आपार खुशी और प्रचुरता लाएगा जिस तरह मीठी चीनी चीटियों को लुभाती है इसी तरह तुम्हारे हाद धन के प्रचुर प्रभाव को आकरशित करेंगे और तुम जीवन में धन के प्रभाव को देखोगे इसे प्राप्त करने के लिए 1111 अवश्य से ही लिखे खुशियों का यह मोसम आ गया है और मैं तुम पर अपना अधुद आशिरवाद बरसाने के लिए पूरी तरह से तयार हूँ अटूर्ट विश्वास के साथ आगे बढ़ो और अपने चीवन में चमतकारों के लिए स्वेम को तयार करो मेरा इसनेह भरत पतलाव सदेव तुम्हारे साथ है इस महिने में आप प्रतिशित आशिरवादों के लिए स्वेम को तयार कर लो अद्भू समचार और जीवन में पतलने वाले चमतकार एक के बाद एक तुम्हें एक बार फिर से खुशी मैसूस करने जा रहे हो उपचार का अनुभव करने वाले हो तुम्हारा जीवन फल और फूल रहा है यह सब तुम्हारे इश्वर के दिव्यक्रपा के माध्यम से ही हो रहा है कल से तुम्हारे जीवन में परिवर्तन कारी बतलाव आएगा क्योंकि मैं तुम्हारी परातना सुन रहा हूँ और मैं नए आश्रवाद लाने वाला हूँ तुम्हारे लिए चमतकार के दरवाजे खोनने के लिए बहुत उस्सुकु हूँ मेरे साथ साथ कहो आज मैं उस प्यार, उपचार और प्रचुर्टा को प्रात करने के लिए तयार हूँ जिससे मैं फास्तब में हकतार हूँ यदि तुम तयार हो तो येस आवश्य से ही लिखे मेरे बच्चे, मैं तुम्हें अपने पंखो के नीचे आश्रेत देने के लिए तयार हूँ जहां तुम्हें सुरक्षा मिलेगी, जहां तुम्हारी सुरक्षा होगी तुम्हें सभी नुकसान से बचाव होगा तुम मुझ पर भरोसा कर सकते हो कि मैं जीवन के तुफानों में तुम्हारा नित्रत्व कर सकूँ और जब तुम्हें मेरी चरूरत हो तो मैं तुम्हारा साथ दे सकूँ हर हर महादेव, हरे कृष्णा, हरे रामा अवश्य से ही लिखे मेरे प्रिये, जब तुम्हारा हिर्दे दुख से भारी हो और तुम्हारी आखों से आसु बहने लगे, तो इस सचाई को याद रखना कि मैं तुम्हारे साथ सदेव ही हूँ मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूँ और सदेव तुम्हारे साथ खड़ा रहूँगा आसिमित धन अच्छे स्वास्थ और आसिमित का प्रभाप प्राप्त करने के लिए स्वेम को तयारिक कर लो पांसो पचपन लिखे एक तिव्य बदलाव को अकरशित करने के लिए दनाव और हताश का समय समाप्ति की ओर है अब तुम्हें दुख से मुप्ति मिलेगी मेरे प्रिये आज मैं तुमसे कहता हूँ कि जब तक तुम धनी नहीं हो जाते तब तक मुझे शांती नहीं मिलेगी परमेश्वर को तीन बार अवश्य से ही धन्यवाद लिखे अटल विश्वास के साथ कहे परमेश्वर मेरे साथ है मुझे किसी चीज की कमी नहीं है निश्चित रूप से उसका प्रेम मेरे साथ है और मैं प्रभु के आराम दायक घर में हमीशा के लिए निवास करूँगा मेरे संगर्षों पे खुशी मत मनाओ क्योंकि जब मैं ठोकर खाऊंगा तो मैं फिर से उठूँगा मेरे सबसे अंधेरे खंटों में प्रभु मेरे दिव्यमागदाशन के रोश्नी होंगे मेरे प्रिये तुम निश्चित रहो तुम्हारा अगला आशिरवार तुम्हें आश्चर चकित कर देगा क्योंकि प्रभु तुम्हारी प्रातना से ध्यान से सुन रहे है जल्द ही परमेश्वर की दयालुता तुम्हें आश्चर्य चकेत कर देने वाली है परमेश्वर कहते हैं मेरे बच्चे मैं तुम्हारे साथ साथ चलता हूँ तुम्हारा रास्ता सीधा करता हूँ तुम्हारे हर चनोतियों के लिए सही लोग, अफसर और संसातनों की विवस्था करता हूँ तुम्हारे प्रती मेरा असीम है, मैं ही जीवन का सहारा हूँ जो मेरे पास आता है, उन्हें फिर अब भूका नहीं लगती और जो मुझ पर विश्वास करते हैं उन्हें फिर प्यास नहीं लगती है, मेरे प्रिये तुम चल्म रही रव, जीत तुम्हारी चश्न मनाने वाले हो यदि स्वेम को तयार कर लिया है, तो येस, अवश्य से ही लिखे यह संगर्शों और असफलताओं से उबरने का दिव्य समय है, मैं अब से कुछ लोटने के लिए उपस दितु हूँ, जो शत्रु ने तुम से चुडा लिया है जब मैं स्वेम तुम्हारे साथ खरा हूँ, तो इसे कोई भी फरक नहीं पड़ता कि तुम्हारे खिलाफ कौन खरा है तुम मेरे प्रिये और मेरे तिव्य संतान हो, सदेव तुम्हारे साथ ही रहता हूँ मैं मैं वह सब कुछ तुम से तूर कर रहा हूँ जो तुम पर बोज्य है मैं तुम्हारे दर्द कटनाई और अभाब से उपचार सहस्ता और प्रचूरता में परवर्दित कर रहा हूँ यदि विश्वास है तो पांसो पच्पन अभी लिखे यदि आप परमात्मा से प्रेम करते हैं उन पर विश्वास करते हैं तो हमारे चैनल को शीग्र से शीग्र किर्प्या सब्सक्राइब कर ले अब इस सत्य को भी चान लो जो तुम्हारे लिए चानना आज बहुत ही आवशक है मेरे प्रिये आने वाले छे महा के भीतर तुम्हारा जीवन पूर्ण रूप से बदल जाएगा क्योंकि तुम उस दिशा में आगे जा रहे हो जहां आने से तुम्हें पहुत अधिक और अलोकिक सुक्की प्राप्ति होने लगेंगी यह छे महा तुम्हें भीतर से उन रूप से बदलने के लिए पड़ियाप्त होंगी अब वही होगा जो तुम चाते हो हाँ अब तुम कदम रख रहे हो एक ऐसे सकरातम बदलाव की तुन्या में जहां तुम्हें तयार रहना होगा देव्य पड़िवर्दन के लिए सुख महसूस होगा शांती महसूस होगा ऐसा प्रतीत होगा जैसे तुम परमपिता परमेश्वर के छत्रचाया में हो मेरे प्रिये तुम देखोगे तुम्हारे चारो और से सयों की प्राप्ति होगी जो चुनोतिया मिलेगी वह हलकी नजर आएंगे तुम अध्यात्मिक मार्ग पर चलते हुए अचानक से अपना करम करना प्रारम कर दोंगे जब वैक्ति यह जान जाता है कि मेरी दोर परमात्मा के हाथ में है तब उसे पुन विश्वास हो जाता है कि अब मैं गिर नहीं सकता हूँ क्योंकि मुझे स्वेम परमात्मा ने ही थामा हुआ है उस शन उसके भीतर का मनोबल बहुत अधिक मजबूत हो जाता है फिर वह उस दुनिया में चीने लगता है जिस दुनिया में भै और चिनताएं नहीं होती है अंक 906 लिखे अपने तिव्विस उर्जाओं को शुरक्षित करने के लिए मेरे प्रिये उस सुकून भरी उर्जा में अब तुम भी कदम रखने वाले हो यही तो वास्तविक स्वरूप है इसे पहचानो अपने हिर्दे से एक शांती को महसूस करो आज मैं तुम्हें बधाई देने आया हूँ क्योंकि अश्चानक से जो सुखत परिवर्तन आएगा तुम्हारे जीवन में वह तुम्हारे लिए बहुत अनुकूल होगा एक दिन तुम ऐसे मार्ग पर चल ही परोगे जहां से तुम्हें अलोकिक सुख अपाशांती और प्रचूर मात्रा में धन की प्राप्ति होंगी भूलना मत के तुम मेरे ही संतान हो मेरे बच्चे तुम अपने जीवन के एक नए चक्र के बहुत ही करीब आ चुके हो जल्द ही तुम्हें कुछ ऐसा प्रकट करोगे जो तुम्हें हमेशा से चाते थे आने वाला समय तुम्हारे लिए नए शुपकामनाएं और खुश्यों को लेकर आ रहा है क्योंकि मैं बहुत अच्छे से चानता हूँ कि बीते दिनों तुमने कई कर्टनाईयों का सामना किया है किन्तु अब उन सभी कर्टनाईया तुमसे दूर जा रही है तुम्हारे जीवन का तनाव कम होगा प्रसन रहो खुश रहो तुम्हारे साथ कुछ बड़ा होने वाला है सही समय पर डिवाइन तुम्हें कुछ बहुत ही बड़ा देने वाले है यदि आप तयार हैं तो येस अवश्य से ही लिखे मेरे प्रिये मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ दिव्य योजना है तुम्हारा जीवन आशिरवार सफलता और विकास से भड़ा रहेगा आने वाला जीवन के हर चेत्र में सकरातमः पतलाव के लिए अंक आठ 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 लिखे हमेशा इस बात को याद रखना किसी चीज को पाने के लिए इतना गहरा विश्वास करो जब तक कि वह चीज तुम्हारे जीवन में प्रकट ना हो जाए तक यस बिलीव दिवा दिवान ब्लेसिंग भी यह फाट लाई शर झालीड्यक्ण चेह जायए और हुआ झाल।